Aaj Ka Mahanagar में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के अयोध्या से हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। यहाँ चलती ट्रेन में एक महिला कांस्टेबल के ऊपर जानलेवा हमला किया गया। हमलावरों ने महिला कांस्टेबल के चेहरे पर कई वार किए। महिला कांस्टेबल के सिर, आंख और शरीर के अन्य हिस्सों पर भी हमलावरों ने धारदार हथियार से वार किए हैं। महिला कांस्टेबल खून से लथपथ ट्रेन की वर्थ के नीचे मिली। इस दौरान महिला कांस्टेबल के ऊपर के कपड़े फटे हुए थे तो वहीं नीचे के कपड़े गायब थे। मिली जानकारी के मुताबिक घायल महिला कांस्टेबल की ड्यूटी सुल्तानपुर कोतवाली में है। महिला कांस्टेबल की अयोध्या के सावन मेले में ड्यूटी लगी थी। मिली जानकारी के मुताबिक महिला कांस्टेबल साकेत एक्सप्रेस से सुल्तानपुर से अयोध्या के लिए निकली। यह ट्रेन मंगलवार की रात करीब 11 बजे अयोध्या पहुंची। ट्रेन में तैनात सुरक्षा जवानों को तीन बजकर तैंतालीस मिनट पर घटना के बारे में जानकारी मिली। जानकारी के मुताबिक महिला कांस्टेबल के साथ जो घटना घटी है वह मनकापुर और अयोध्या रेलवे स्टेशन के बीच में ही घटी है। महिला कांस्टेबल के साथ चलती ट्रेन में क्या हुआ, ये अभी तक रहस्य बना हुआ है। अभी महिला कांस्टेबल का इलाज चल रहा है। ठीक होने पर जब उनका बयान लिया जाएगा तब पता चलेगा कि आखिर उनके साथ क्या हुआ था। हम आपको उस महिला कांस्टेबल का वीडियो बता रहे हैं जब वो घायल अवस्था में मिली थी।
हम्म? महिला है। हाँ। महिला है। अब पता नहीं कब से है ऐसे।
अरे आपको चोट कैसे लगी मैडम? कपड़ा कपड़ा।